Hi friends, happy new year. आज आप लोगों के लिए एक सीरियस टॉपिक के बारे में मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। मेरा वीडियो टाइटल देखकर आपको शायद कुछ पता चला होगा, खास करके जो लोग जीमेल अकाउंट अनप्रोटेक्टेड हिसाब से यूज करते हैं। ये अनप्रोटेक्ट के क्यों बोल रहा हूँ, ये मेरा वीडियो देख के आपको पता चल जाएगा। शायद 90% ऐसा लोग है जो जीमेल में सिर्फ उसका जीमेल अकाउंट और पासवर्ड दे के लॉगिन करता है, लेकिन ये इस, इस तरह से आप अगर जीमेल अकाउंट यूज करेंगे तो आपका सारे के सारे डेटा Dark Web में लीक हो जाएगा। ये मैं मेरा वीडियो का पूरा एंड तक देखे आपको पता चल जाएगा क्या कितना डेंजरस है ये आप जीमेल अकाउंट। आपका पूरा डेटा आपको कहाँ से कहाँ तक पहुँच देगा आपको मालूम नहीं। इसलिए आपको जीमेल अकाउंट किस तरह आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए, ये मेरा वीडियो पूरा के पूरा देखिए। चलो शुरू करते हैं। मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादातर ज़्यादातर लोग इसको समझ में आए और ये मेरा ये जो प्रोसीड्योर अपनाएँ तो आपका ईमेल थोड़ा सिक्योर रहेगा और आपको डेटा भी सिक्योर रहेगा। तो ये देखिए मेरा ऑलरेडी लॉगिन है मेरा अकाउंट में, तो मैंने इसमें क्लिक करके मैनेज योर अकाउंट में जाना है। तो मैनेज योर अकाउंट में जाके क्या करना है, सिक्योरिटी में क्लिक करना है, ठीक है। अच्छा, क्या करना है आपको, ये सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे में जाना है। नीचे जाके देखिए ये आएगा मैनेज एनहेंस सेफ ब्राउजिंग, ये तो ओके है। ये अगर नहीं है तो आप इसको क्लिक करके ऑन कर लीजिएगा। ब्राउजिंग शायद थोड़ा सिक्योरिटी बढ़ जाएगा आपको। ये गूगल का नया फीचर्स आया है। इसके बाद देखिए ये run a scan with Google one, इसमें क्लिक करना है आपको, ठीक है। इसके बाद देखिए see if your Gmail address is on dark web, तो ये रन करके आप लोग ये जो रन स्कैन है ना, इसमें क्लिक करना है। करके आपको देखना है कि ये आपका जो ये जीमेल अकाउंट है, इस अकाउंट का कोई भी डेटा Dark Web में गया है कि नहीं, ठीक है। तो देखिए यहाँ आपको दिखाई दे रहा है नो रिजल्ट फाउंड। इसका मतलब इस जो ईमेल है मेरा, इस ईमेल का कोई भी डेटा अभी तक ब्रीचेस नहीं हुआ है, का मतलब लीकेज नहीं हुआ है, Dark Web में नहीं गया है। ये स्कैन करके गूगल बताता है, ठीक है। तो क्यों नहीं गया मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो थोड़ा और एक ईमेल ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या है उसमें, ठीक है।
अच्छा तो और एक ईमेल मैंने लॉगिन किया और इस ईमेल में आप देखिए, इसमें आपको जाइए मैनेज गूगल अकाउंट पर, और मैनेज गूगल अकाउंट पर जाके आपको सिर्फ जो मैंने पहले दिखाया था वही, तो आपको सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद ये जो पेज आएगा how you sign in Google, ये पूरा के पूरा आप बाद में दिखाएंगे आपको। अभी चल जाते हैं वो, ये देखो मैनेज एनहेंस सेफ ब्राउजिंग में क्लिक किया है मैंने, ऑन किया, और ये run scan with Google account इसमें क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद जो ये पेज आया सेम पेज से प्रीवियस जो मैंने दिखाया था उसी तरह रन एंड स्कैन करने करेंगे, तब आपको एक पेज आएगा। देखिए यह ये जो ख़तरनाक एक रिज़ल्ट आपके सामने आया है। मैंने तो पहले देख के चौंक गया, मैंने ये वीडियो बनाने के पहले मैंने ये मैंने स्कैन किया था, वो देखा था कि सेवन रिजल्ट बीचेस, देखिए seven data breaches with your email address are found on the dark web. इसका मतलब मेरा इस ईमेल से सेवन डेटा वो चला गया है बाहर, Dark Web में चला गया। क्यों गया और पहले जो ईमेल था उसमें क्यों नहीं गया, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो व्यू रिजल्ट देख लेते हैं। देखिए यहाँ, और आपको ये बता दूं कि Dark Web क्या है। मैं अगर इसको मैं डिस्क्राइब करने जाऊं तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। मैंने आपको Dark Web का जो थोड़ा डिटेल हिस्ट्री है, क्या है नहीं है, वो मेरा मैंने आपको मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, वो आप क्लिक करके पढ़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ जो सेवन रिजल्ट है, बिग बास्केट जो मैंने लॉगिन किया था, सॉरी रजिस्टर किया था, उसमें जो भी डेटा है सब कुछ चला गया। ये ईमेल गया है, नेम गया है, डेट ऑफ बर्थ गया है, एड्रेस गया है, ठीक है। उसके बाद एक कलेक्शन फाइव, मुझे पता नहीं कौन सा कलेक्शन फाइव में मैंने लॉगिन किया था, वो ईमेल पासवर्ड ईमेल पासवर्ड सब चला गया। और हाउस बल्कि जो एक सिविल इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर सॉरी वेबसाइट है, उसमें थोड़ा बिल्डिंग का डिज़ाइन होता था, अब अभी भी है शायद। तो ये मैं और एक देखिए कौन सा डेटा कब कब ये लीक हुआ है वो डेट भी यहाँ मेंशन है, ठीक है। तो ये हाउस में किया गया, ईमेल, यूज़र नेम और नेम भी नेम गया।
और एक वेबसाइट है बोल डॉट सी डी, शायद ये अभी बंद है। एक टाइम ये थोड़ा एच डी वीडियो मूवी यहाँ से मिलता था, कोई रेयर वीडियो आपको चाहिए तो इस वेबसाइट में मिलता था, हम लोग डाउनलोड करके देखते थे। अभी तो बंद है। और इसमें देखिए ईमेल, पासवर्ड और यूज़र नेम। तो मेरा आपको ये बताना ये था कि आपका जो जो डेटा आप यहाँ से लीकेज होता है वो थोड़ा Dark Web में चला गया और उसमें जो ईमेल पासवर्ड, देखिए ईमेल तो आप चेंज नहीं कर सकते, ये तो आपको क्लोज़ करना पड़ता है अकाउंट, अदरवाइज आपको पासवर्ड चेंज करने से मिल जाएगा। लेकिन जो डेटा, जो ईमेल चला गया उसको कैसे रोकेंगे आप, वो तो नहीं रोक सकते। देखिए यहाँ तो email, name, date of birth, address सब कुछ चला गया। देखिए आपको मैं ये दिखाता हूँ, ये क्लिक करके कौन सा कौन सा गया है। देखो info confirm to be yours, ये जो इन्फॉर्मेशन गया है 29 अप्रैल 2021 में, ये मेरा ईमेल गया है। मैंने इसको हाइड कर दिया सिक्योरिटी के रीज़न से, मेरा सिक्योरिटी तो ऑलरेडी चला गया, फिर भी वो मेल आईडी मैंने हाइड करके रखा है। उसके बाद देखिए ये नेम, डेट ऑफ बर्थ और एड्रेस। देखिए मैंने ना ये मेरा जो नाम है, मैंने ये फॉल्स नाम दिया था, फॉल्स नहीं किसी का नाम दिया था मैंने, ये नाम ये मेरा नहीं है। और डेट ऑफ बर्थ तो पूरा के पूरा फॉल्स है, 2016 दिया था। और एड्रेस मालूम नहीं ठीक दिया था कि नहीं दिया था, लेकिन वो चला गया। जो भी आप देंगे वो चला जाएगा। कुछ कुछ ऐसा वेबसाइट रिक्वायरमेंट है तो आपको ओरिजिनल देना पड़ता है। मैंने शायद इसको ट्राई बिग बास्केट में सिर्फ ट्राई कर रहा था यूज़र रजिस्टर करने का, क्या होता है कैसा वो देखने के लिए शायद, इसलिए मैंने मेरा जो डेटा गया है ये एक्चुअली डेटा तो सही गया, लेकिन जो मैंने डेटा डाला था वो फॉल्स था, ठीक है। लेकिन वो ईमेल आईडी तो जेन्युइन था, ईमेल आईडी चला गया, ठीक है। तो क्या करना है, गूगल आपको सजेस्ट करता है कि step up two factor authentication for email, जो मैंने अभी इस ईमेल में ऑथेंटिकेशन डाला है, ठीक है। ये लेकिन ये Dark Web के बारे में जब जानकारी मुझे आया उसके पहले ही मैंने किया, ठीक है। तो आपको क्या करना है वो मैं दिखाता हूँ थोड़ा। तो इसी तरह ये सब कुछ इसमें भी मेरा ये ईमेल अकाउंट गया और पासवर्ड, वो पासवर्ड को छोड़िए, वो पासवर्ड तो चेंज हो जाएगा, वो नहीं है तो कोई मतलब नहीं। लेकिन इसको two A factor authentication email में ज़रूरी होना चाहिए, जो शायद मैक्सिमम जो यूज़र है वो सिर्फ ईमेल आईडी और पासवर्ड से काम चला लेता है। लेकिन मैं इतना कंफर्म हूँ कि आपका वो ईमेल अगर फ्रिक्वेंटली यूज होता है और आपने टू ए ऑथेंटिकेशन नहीं डाला है तो आपका डेटा Dark Web में शायद 99% चांस है वो चला गया। ठीक है, तो आपको क्या करना है वो मैं बताने जा रहा हूँ अभी। अच्छा देखिए, मैंने क्या किया था, मैंने ये ईमेल, ये पासवर्ड देखा कब ये चेंज हुआ था। Last change five, fifth October two thousand eight, लगभग मेरा जब तक याद है मैंने ये 2008 में ही ये अकाउंट खोला था और वो पासवर्ड उसी टाइम जो दिया था उसके बाद शायद एक बार चेंज किया और वही पासवर्ड मैंने टू स्टेप वेरिफिकेशन के लिए मैंने जो ऑन किया, देखिए ये ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 2018, लगभग 10 साल के बाद मैंने ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन किया। तो इस जो टाइम था, इतना जो टाइम बीत गया है 10 साल में, ये ईमेल अकाउंट मैं कई जगह मैं यूज कर चुका हूँ और देखिए ये टू स्टेप वेरिफिकेशन नहीं होने से ये मेरा डेटा जो है लीक हो गया, क्योंकि आपके जो ईमेल और पासवर्ड ये थोड़ा सिक्योर नहीं लगता मुझे, क्योंकि आपको ईमेल डाल दिया और उसके बाद पासवर्ड कोई भी आपको गेस कर सकता है और उसको जान भी सकता है करके आपको पासवर्ड दे के लॉगिन करके वो बाहर आपको डेटा हैक कर सकता है। लेकिन आप जब टू ए ऑथेंटिकेशन ऑन करेंगे ना, तब क्या होगा कि आपके पास अब दिखाते हैं क्या क्या, देखिए two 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 step verification phone number भी है। आप अगर फ़ोन नंबर आपका ईमेल के साथ ऐड करेंगे और टू स्टेप वेरिफिकेशन फ़ोन जो है वो उसको भी आप ऑन कर दीजिए तो क्या होगा, आपके एक ओटीपी आएगा। ओटीपी देने से आपको लॉगिन होगा, उसके पहले आप ईमेल पासवर्ड देने से लॉगिन नहीं होगा। देखिए यहाँ मैं दिखाता हूँ, देखिए टू स्टेप वेरिफिकेशन मैंने तो मेरा जो इजी एक पासवर्ड है जो 10 साल में है अभी तक वही है चल रहा है, वो मैं दिखा के दिखाता हूँ। वो मैं आपको देखिए, और मैं इसको मेरा जो इजी पासवर्ड है वो दे के मैं लॉगिन कर रहा हूँ। देखिए, लेकिन आपको देखिए वॉइस मैसेज भी आप रख सकते हैं, आप एसएमएस भी, टेक्स्ट मैसेज भी रख सकते हैं। Verification code are send by text message, ठीक है। मैंने दोनों मोबाइल नंबर मैंने ऐड करके रखा है और जब मैं लॉगिन करूँगा उसमें एक ओटीपी आएगा, ओटीपी देने के बाद वो लॉगिन होगा, ठीक है। ये आप ज़रूर कीजिएगा, लेकिन ये ऑथेंटिकेटर ऐप भी आप रख दीजिएगा, क्योंकि आप इसी कोई भी एक जगह जाते हैं जो आपका घर से बाहर या कहाँ घूमने गया और लॉगिन करने पड़ा, वहाँ नेटवर्क थोड़ा अच्छा नहीं है, तो किसी तरह आपको वो मैसेज नहीं आएगा। अगर मैसेज नहीं आएगा तो आप लॉगिन नहीं कर सकते। इसलिए फ़ोन नंबर ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ भी ये ऑथेंटिकेटर ऐप भी ज़रूरी है। ये ऑथेंटिकेटर ऐप अगर आपके पास है तो उसमें भी एक कोड ऑटोमेटिक जनरेट होता है, ठीक है। तो वो कोड आपको देना पड़ता है जब लॉगिन करने के बाद जो एक ऑथेंटिकेटर कोड माँगता है जीमेल में, तब देने से वो लॉगिन हो जाएगा। तो ये दोनों सिस्टम आपको ऑन करना पड़ेगा आपका जीमेल सिक्योर करने के लिए। ये ऑथेंटिकेटर ऐप है, देखा। तो ये ऑथेंटिकेटर ऐप आप कैसे आपको मोबाइल में डाउनलोड करना है, थोड़ा ये यहाँ पढ़िएगा। यह लिखा है कि first download Google Authenticator from Google Play Store और iOS app store. iOS app store मतलब जो आईफोन यूज करते हैं, आईफोन के लिए ये ऐप स्टोर में आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करके देखिए ये जो आप गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप मिलेगा आपको, तो आप वहाँ से आईपैड और आईफोन के लिए वो एक ही ऐप वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और देखिए, और गूगल प्ले स्टोर के लिए जो एंड्रॉयड मोबाइल यूज करते हैं उसके लिए गूगल प्ले स्टोर में आप जाना है आपको। देखिए ये हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हुआ है ये गूगल ऑथेंटिकेटर ऐप। ये जो इस तरह आइकॉन आपको मिलेगा और उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद और एक बात है, ये एक ऑथेंटिकेटर ऐप में आप चाहे पाँच छः सात आठ आप ईमेल आप ऐड कर सकते हैं, अकाउंट ऐड कर सकते हैं। अच्छा, और एक बात है, आपको ऑथेंटिकेटर ऐप के बारे में और कुछ बताना चाहता हूँ। ये ऑथेंटिकेटर सिर्फ गूगल का नहीं होता, माइक्रोसॉफ्ट का भी होता है। अगर और कोई सिक्योरिटी का है, कोई सिक्योरिटी ऐसा ऑथेंटिकेटर ऐप माँगता है, उस खुद उस कंपनी का नहीं है, मा-, मानो कि ये गूगल का है, गूगल का अलग ऑथेंटिकेटर है, ये माइक्रोसॉफ्ट है, माइक्रोसॉफ्ट का ऑथेंटिकेटर है। ऐसा कोई वेबसाइट है जहाँ पे वो ऑथेंटिकेटर प्रोविज़न है, लेकिन उस, उस कंपनी का उस खुद ऑथेंटिकेटर ऐप अगर ना हो तो नहीं चले, चलेगा।
तब क्या करना है आपको, ये गूगल नहीं, ये माइक्रोसॉफ्ट का आप ऑथेंटिकेटर ऐप डाउनलोड करिएगा। देखिए ये ऐसा ऑथेंटिकेटर ऐप है ना, इसको आप can scan करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये गूगल प्ले स्टोर, ये एंड्रॉयड के लिए और ये एप्पल के लिए, आईफोन के लिए ये आप स्कैन करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस ये जो माइक्रोसॉफ्ट का ऑथेंटिकेटर ऐप है, इसमें आप और भी किसी ऐप जहां ये ऑथेंटिकेटर सिस्टम है तो आप इसको भी ऐड कर सकते हैं। मैं, मैंने ये दोनों ऑथेंटिकेटर ऐप के बारे में बताया, आप खुद प्रैक्टिकल कीजिए। आपका वो, वो क्या बोले, वो गूगल ऐप से, प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से, आईओएस ऐप स्टोर में आप डाउनलोड करिए। उसके बाद वो जो, जो प्रोसीड्योर है आपको, आपको करना है, करने से वो आप ऑथेंटिकेटर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बारे में अगर कोई वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में लिखिए, मैं थोड़ा पूरा के पूरा एक नया ईमेल खोल के उसमें ऑथेंटिकेटर ऐप कैसे ऐड करते हैं हम पूरा बता देंगे। वो, वो एक छोटा वीडियो बनाना पड़ेगा, इस, इसमें ज़्यादा हम टाइम वेस्टेज नहीं करेगा, ठीक है। तो ये है ऑथेंटिकेटर ऐप के बारे में। तो आप अच्छा देखिए, ये जो ईमेल मैंने आपको दिखाया अभी कि इसमें कोई डेटा अभी तक बीचेस नहीं हुआ, इसके जो मेन रीज़न है, देखिए ये मेरा ईमेल आईडी है, देखा ना, ये जो ईमेल आईडी है जीरो सेवन आपको दिखाई दे रहा है zero seven zero four two zero. मैंने लॉकडाउन में ये यूट्यूब बनाने के लिए, सिर्फ यूट्यूब के लिए मैंने ये ईमेल अकाउंट जनरेट किया था जीमेल का, और ये सात seven zero seven zero four twenty, इसका मतलब अप्रैल का सात तारीख में टू थाउजेंड ट्वेंटी में ये ईमेल मैंने जनरेट किया, इसलिए ये मैंने इस तरह के ये ईमेल अकाउंट मैंने बनाया। तो ये अप्रैल का सात तारीख में मैंने ये जनरेट किया। और इसको देखिए, ये जो ऑथेंटिकेटर टू स्टेप वेरिफिकेशन मैंने ऐड किया October twenty four two thousand twenty में, दो चार महीने के बाद ही मैंने इसका टू स्टेप वेरिफिकेशन ऐड किया। मुझे तब पता नहीं था, तब पता था होता तो मैं ईमेल अकाउंट खोलने के बाद ही मैं ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऐड कर देता। तो ये इस टाइम में अगर ये जो गैप है अप्रैल और ये अक्टूबर का बीच में जो गैप है, उस गैप में अगर ऐसा कोई होता मेरे साथ तो मेरा डेटा इस अकाउंट से भी बीचेस हो सकता था, लेकिन हुआ नहीं, ये मेरा सौभाग्य है।
ठीक है। अभी तो मैं टू वे ऑथेंटिकेशन जो वेरिफिकेशन है वो मैंने ऐड कर दिया, ऑथेंटिकेटर ऐप भी कर दिया, और two step verification phone number भी ऐड है, मेरा दोनों फ़ोन नंबर ऐड है, रिकवरी मेल आईडी भी है। तो ये सब करने से ये मेरा चांस मिनिमाइज हो गया। अभी तो ये डेटा और कोई Dark Web में नहीं जा सकता, मेरा मानना है। जा भी सकता है, मेरा जो जो गूगल ने सजेस्ट किया है मैंने सब कुछ कर दिया, ठीक है। तो ये है आपका रीज़न, मेन रीज़न जो आपको जो जीमेल है तो जीमेल को सिक्योर करने के लिए तो मैंने आपको क्या-क्या बताया बताया। एक तो स्टेप है, आपको अकाउंट जब खोलना है, खोलने के बाद ही उसको two step verification authentication add करना है। अगर चाहे तो आप चाहे तो आपका जो मोबाइल नंबर है उसको भी ऐड कर, कर लीजिए। सिर्फ उसको टेक्स्ट मैसेज या कॉल वेरिफिकेशन नहीं है, नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर डिस्टर्ब होता है कोई रात में आप लॉगिन कर रहे हैं और वो ओटीपी के जगह आपको कॉल आ रहा है, गूगल से अमेरिका से कॉल आएगा, वो डिस्टर्ब होगा। तो कॉल, कॉल का ऑप्शन आप मत रखिए, आप मैसेज का ऑप्शन रखिए जो फ़ोन नंबर आप ऐड करेंगे और टू स्टेप वेरिफिकेशन। ये तो हो गया आपका सिक्योरिटी के जो जो Dark Web में बीचेस का प्रिवेंट करने का जो जो तरीका मैंने बता दिया। और मैं एक वेरी इंपॉर्टेंट आपके साथ शेयर करना जा, चाह रहा हूँ, और भी आप इसको मिनिमाइज कर सकते हैं कैसे, वो आपको बता रहा हूँ। देखिए ध्यान से देखिएगा, हमारा होता क्या है, हमने जब कोई आ, किसी भी सोशल अकाउंट में अगर हम आ, किसी के रजिस्टर करते हैं, लॉगिन करते हैं सिर्फ टेम्पोररी बेसिस के लिए, तो क्या करते हैं, हमारा तो क्या है, हमारा जो जीमेल अकाउंट है वो अकाउंट दे के मैंने रजिस्टर कर दिया। तो बाद में वो जो करना था रजिस्टर करने के बाद जो जो इन्फॉर्मेशन मेरा लेना था हो गया, लेकिन वो जो अकाउंट रह गया। इसका मतलब आपका मेल आईडी और एक वेबसाइट का डाटाबेस में रह गया। तो इसके लिए एक नया तरीका मैंने ढूंढा है, आप इसको एक्सेप्ट करें तो आपको भी थोड़ा सिक्योरिटी और बढ़ जाएगा। कैसे, आप देखिए नेट में सर्च कीजिए, आपको ये टेम्प मेल जो मैंने बुकमार्क में रखा है, एक टेम्पोररी मेल मिलेगा आपको। ये इस मेल का काम क्या है, इस मेल का काम सिर्फ टेम्पोररी बेसिस का आपको इनबॉक्स और ईमेल जो आपको देगा। देखिए इसका इनबॉक्स ये है और ये है आपको टेम्पोररी ईमेल जनरेट हुआ है। ये थोड़ा टाइम के लिए रहेगा, शायद पाँच दस मिनट के लिए रहेगा। यहाँ थोड़ा लिखा कहीं कहीं भी लिखा है वो रहेगा, उसके बाद ये डिलीट हो जाएगा। इस ये मेल भी डिलीट हो जाएगा और ये इनबॉक्स भी डिलीट हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, आपको जो करना है, कोई टेम्पोररी सोशल मीडिया में आप रजिस्टर करना चाहते हैं या कोई भी वेबसाइट में आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप ऐसा कोई ईमेल एक आईडी आप चूज कर लीजिएगा, ठीक है। और भी एक है, देखो टेम्प मेल, आप नेट में सर्च करने से आ जाएगा आपको। देखो ये टेम्प मेल डॉट कॉम में ये देखो, ये, ये भी देखो एक एट रैंडम ऐसा जनरेट हुआ है। ये वन आवर के लिए रहेगा। देखो एक्सपायरी आफ्टर वन आवर, इसका मतलब अभी से ये एक घंटा तक आपको काम में आएगा। आप लॉगिन करो, रजिस्टर करो, उसका O P, O T P जो आता है उसका वेरिफिकेशन होता है, सब कुछ होता है। अगर ये इसको आप चेंज भी कर सकते हो, इसको डिलीट कर दो, डिलीट करने से ये चेंज होके फिर से एक जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या करना, आपको मैं पूरा के पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे कि ये इस, इस ईमेल को हम काम में लगाएंगे कैसे, किस तरह करता है ये। पहले तो ये ईमेल जनरेट हुआ है एक घंटे के लिए, मैंने कॉपी करता है, इसको कॉपी किया और किसी भी एक वेबसाइट को हम रजिस्टर करते हैं। देखते हैं कोई भी एक, एक कैनवा का वेबसाइट है, यहाँ बहुत कुछ है, बहुत कुछ करना है आपको फ़ोटो के लिए और प्रेजेंटेशन देखिए कितना कुछ कर सकते हैं आपको। ये ए आई भी, ए आई भी यहाँ अप्लाई होता है। तो सिर्फ आप बात ज़्यादा नहीं करते, सिर्फ आपको साइन अप करके दिखाता है और टेम्पररी ईमेल काम करता है कि नहीं। देखिए हम पहले साइन अप में क्लिक किया, उसके बाद देखिए कंटिन्यू विथ ईमेल, ऐसा एक ईमेल लीजिए जो मैंने कॉपी किया टेम्पररी ईमेल में, वो कंटिन्यू किया अभी, ठीक है। तो इसमें एट रैंडम कोई भी नाम आ जाएगा, आप कोई भी नाम दे, दे दीजिए, कोई बात नहीं। नाम दिए, क्रिएट अकाउंट करना है, इसको क्या है एंटर कोड, ये जो कोड है वो ईमेल में क्या है, ईमेल में इनबॉक्स में आ जाएगा। अभी अभी क्या, अभी देखो आ जाएगा, ये आ जाएगा, ये आ गया, ठीक है। ये है कोड, मैं मुझे कॉपी करना है, कंट्रोल सी और कमांड सी करके इसके बाद कंट्रोल we किया, ये नहीं ले रहा है। We don't proceed due to fail security check. इसका मतलब ये है कि ऐसा होता है कोई भी आप, अ, अ, ईमेल आप, म, नहीं हो सकता, क्योंकि ये ए आई बेस है, ये पहचान जाता है कि ये टेम्पोररी ईमेल यूज कर रहा है, इसलिए ये जो डोमेन नेम है ना, आपको दिखाता है मैं, ये जो डोमेन नेम है ना, इसको पहचान गया कि ये टेम्पररी मेल का है, इसको ब्लॉक कर दिया। तो हम कोई बात नहीं, हम फिर से एक टेम्पररी ईमेल, बहुत कुछ है नेट में, हम एक सर्च कर लेते हैं। टेम्प ईमेल, ये देखो temp email disposable temporary email दस मिनट के लिए, ये टेन मिनट तक ये रहेगा, ठीक है। दस मिनट में हमारा काम भी हो जाएगा, कोई बात नहीं। ये देखो काउंटडाउन शुरू हो गया और ये मेल भी आएगा इसमें। थोड़ा नेट स्लो है इसलिए देर हो रहा है। ये आया, मैंने इसको कॉपी किया, इसी ब्राउज़र में यूज करता हूँ मैं कि उसमें कैश हो गया ना, कैनवा, कैनवा कोई भी एक में क्लिक कर दो, मैं भी लेटर स्किप करो। ये ऑलरेडी एक है, इसको साइन आउट करते हैं। ये भी टेम्पररी ईमेल से किया है, continue with email, continue with another, ठीक है, और कंटिन्यू विथ ईमेल, इसमें आप कॉपी पेस्ट करते हैं या इंटर कोड, वो जो कोड है अभी इसमें आएगा। ये देखो चला आया, अभी अभी चला आया ना। इसमें एक कैनवा का अभी कॉपी, कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, देखते हैं काम करते हैं कि नहीं। देखो काम कर गया। तो मैंने क्या किया, आपको ये टेम्पोररी मेल मैंने ईमेल यूज किया करके कैनवा में मैंने रजिस्टर कर लिया, ठीक है। ये जो रजिस्टर मैंने हो गया ना, ये रजिस्टर होने के लिए जो आपका फ़ायदा क्या हुआ, आपका जो ओरिजिनल ईमेल है ये कैनवा में नहीं गया। अगर आपको लगता है कि ये कैनवा में हमको काम करना है या कोई भी एक जो वेबसाइट आपको टेम्पोररी में आपको एक्सेस करने के बाद लगा कि ये वेबसाइट मेरा काम का है, मैंने ओरिजिनल हम रजिस्टर करेंगे, तब आप यूज करना, आपका जो ओरिजिनल जीमेल है यूज करना, नहीं तो आप ये टेम्पोररी मेल से आपको काम चल जाएगा। इसलिए मेरा ये वीडियो आपके लिए मैंने सोचा कि बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर हम लोग जो जीमेल और मेल अकाउंट यूज़ करते हैं उसके डेटा आप खुद आपका डेटा सुरक्षित नहीं करेंगे तो आपका डाटा और Dark Web में चला जाएगा और आप कभी भी मुसीबत में पड़ सकते हो। आपका बैंक अकाउंट भी चला जा सकता है, कोई भी अकाउंट, कोई भी डेटा जो आप रजिस्टर करते हो उसमें चला जाएगा। तो इसलिए ये आपके लिए मेरा ये वीडियो, मैंने आज मेरा ये छुट्टी था, मैंने आपको लिए सोचा कि ये एक वीडियो बनाई जाए जो आपको काम में आए। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब करो या ना करो ये आपका मर्जी है, लेकिन ज़रूर शेयर करना और किसी का काम भी आ सकता है। Thank you, good night.